Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की second of October 2021 और जैसा कि आपको पता है आज गांधी जयंती और लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती है। तो ऐसे में आज एक इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाती है, वो है कि गांधी जी का गांधी जी ने जो एक कोट दिया था, एक स्टेटमेंट दी थी, उसको हम समझें। That is be the change you want to see in the world. आप वो परिवर्तन बने जो इस पूरे संसार में आप देखना चाहते हैं, या फिर आप ये कह सकते हो कि जिस तरीके का व्यवहार आप खुद के साथ में देखना चाहते हैं कि दूसरे लोग आपके साथ में कैसा व्यवहार करें, जो आप इमेजिन करते हो एग्जैक्टली वो का वो व्यवहार आप दूसरों के साथ करना शुरू कर दो। तो ऐसे में जो भी प्रॉब्लम्स आपकी वो सारी सॉर्ट आउट हो जाएंगी। एक तो कम से कम आपको ये संतुष्टि होगी कि हाँ, ज़्यादा भी नहीं तो मैंने तो वो किया जो मुझे अच्छा लगा। दूसरी चीज़, जब सब लोग ही अपने हिसाब से खुद को जो व्यवहार की एक्सेप्टेंस है वैसा व्यवहार दूसरों के साथ करना शुरू कर देंगे तो फिर सारे एविल्स हैं वो ऑटोमेटिकली इरोड होते चले जाएंगे पूरी दुनिया से। ये चीज़ गांधी जी ने बताई। तो आप वो परिवर्तन बने जो इस संसार में आप देखना चाहते हैं। परिवर्तन आपसे शुरू होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। हम editorial page से जो आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करेंगे वो पहला रहेगा capability not caste. Article में बताया जा रहा है कि क्यों caste सेंसस कंडक्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा जो आर्टिकल हम देखेंगे वो है reframe the rule. Draft e commerce rules को लेकर के जो मुद्दा अभी फिर से हाईलाइट हुआ है कि इनमें क्या कमियां हैं जिसकी वजह से ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस हमारे यहाँ पर कम हो सकता है, जानेंगे एडिटर के ओपिनियन। और फिर तीसरा आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो रहेगा Khadi in name अलोन, कि अभी Khadi Khadi and village industry commission के द्वारा जो एक सर्कुलर रोटेट किया हुआ है उसकी वजह से बहुत सारे डिस्क्रिपेंसीज आ रही हैं, बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है छोटे जो भी ट्रेडर्स हैं या फिर छोटे जो भी मैन्युफैक्चरर्स हैं खादी कपड़ा जो भी बनाते हैं, राइट। आज गांधी जी की जयंती है ना, इसलिए ये रेलेवेंस रखता है इस मुद्दे पर Discussion. तो इसको हम डिटेल में जानेंगे, बाकी जो आर्टिकल्स हैं उन पर एक बार नज़र डाल लेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Discussion को डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है capability not caste. Article को लिखा है S Irudaya Rajan and U S Mishra. देखो, इस आर्टिकल में ये बताया जा रहा है कि सेंसस हमारे यहाँ पर हर दस साल में कंडक्ट होती है और इन दस सालों में हमें Idea ये लगता है कि वाकई में कितना पिछले साल पिछले दस सालों के अंदर हमारे यहाँ पर डेमोग्राफिक वेरिएशन आ चुका है, चाहे वो सेक्स बेसिस पे देखा जाए, चाहे एज बेसिस देखा जाए, ऑक्यूपेशन बेसिस देखा जाए, और फॉर और भी बहुत सारी डिटेल्स हमें मिलती हैं। तो अब की बार क्या है, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज सेंट्रल गवर्नमेंट पे प्रेशर बना रही है कि 2021 का जो सेंसस आप कंडक्ट करना चाह रहे हो वो caste बेस्ड कंडक्ट कराओ, जिससे Idea लग जाए कि कौन-कौन सी caste इंडिया में है और उनकी कितनी Population कौन से स्टेट में रिजाइड करती है और उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है या फिर जो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस है वो क्या चल रहा है, राइट। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट को भी ये, ये अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट रिलीज़ किए थे कि भाई आपकी पोजीशन बताओ। तो गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से क्लियर कर दिया, एफिडेविट में एफिडेविट दे दिया कि हम इस बार बिल्कुल भी इस caste wise Population conduction को या caste वाइज सेंसस को नहीं करने वाले हैं और केवल और केवल दो caste या फिर दो कैटेगरीज को हम मेन फोकस रखेंगे जो कि पहले से ट्रेंड में रही है। एक तो है शेड्यूल्ड caste और एक है शेड्यूल्ड ट्राइब। इसके पीछे सेंट्रल गवर्नमेंट का जो आर्ग्यूमेंट था वो ये कि जब से हम इंडिपेंडेंट हुए हैं तब से अभी तक कितनी सेंसस कंडक्ट हो गई, उन सेंससेस में caste का जो कैटेगराइजेशन है वो बिल्कुल भी नहीं लिया गया। ठीक है, अगर caste का लिया गया था तो वो लिया गया था पहली बार मतलब लास्ट टाइम 1931 की सेंसस में। तो बोलो उसके बाद में जब 1951 में जब हम इंडिपेंडेंट हुए तो हमारे फोर फादर्स ने डिसाइड कर लिया कि भाई caste के बेसिस पे हम सेंसस या Population को काउंट नहीं करेंगे, तो ऐसे में अभी कंडक्ट करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बहुत सोच समझ करके ये पॉलिसी डिसीजन लिया था कि caste के बेसिस पे हम सेंसस कंडक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि इंडिया ऑलरेडी caste के नाम पे बहुत ज़्यादा डिवाइडेड था और आज तक भी जो caste के नाम पे डिवीज़न है वो ख़त्म नहीं हो रहा है। ओके, देखो सेंसस हमारे यहाँ पर 1873 में लॉर्ड मेयो के टाइम पे स्टार्ट हुई थी, फिर लॉर्ड रिपन के टाइम पे 1881 में, फिर रेगुलर हर 10 साल से सेंसस होनी शुरू हो जाती है और लगभग 150 साल का पीरियड बीत चुका है। ठीक है, और इन 150 सालों के अंदर आज की जो परिस्थिति है ना वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो ये कि एक तो पेंडेमिक की सिचुएशन, कि पेंडेमिक की वजह से जो ऑलरेडी नॉर्मल जो कंडीशन में प्रोसेस होते थे गवर्नमेंट के, उन्हीं में हर्डल आने लग गई है। केवल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अपने काम किए हैं जो कि कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए प्रॉपरली इलेक्शन कंडक्ट करा दिए। अब जैसे कि 2020 में ही ये सेंसस का प्रोसेस था वो स्टार्ट हो जाना चाहिए था, और ये सेंसस कंडक्ट कौन करता है? Registrar general and census commissioner, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आते हैं ये। तो अब इनके द्वारा कंडक्शन करवाना सेंसस, और वो भी घर घर में जाकर के, ये अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है। और इसमें अगर caste का और मुद्दा हमने ऐड कर दिया तो मुश्किलें और ज़्यादा बढ़ जाएंगी इस caste सेंसस, इस सेंसस को कंडक्ट करने में, क्योंकि मानते हैं कि आज टेक्नोलॉजी हमारे पास में अवेलेबल है, हम वेरीफाई भी प्रॉपरली कर लेते हैं कि कौन किस कैटेगरी में कहाँ पर एंगेज्ड है, पर फिर भी अगर एडिशनल कुछ ऐड करेंगे तो एक तो जो प्रोसेस है वो कम्बरसम हो जाएगा। इस वायरस ने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर दी हैं, तो ये जो caste सेंसस के बेसिस पे अगर हम और आगे बढ़ते हैं तो caste वाला कैटेगराइजेशन और मुश्किलें पैदा कर देगा। ठीक है, वैसे तो धीरे-धीरे जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं वो अपनी प्रोसीडिंग्स में बहुत हद तक इम्प्रूव कर चुकी हैं, इसमें जो टेक्नोलॉजी का यूज़ है वो, और साथ में जो डेटा कलेक्शन करने के बाद में उसका कंप्यूटराइजेशन करना और वैलिडेशन करना कि हाँ जो डेटा कलेक्ट किया गया है टीचर्स के द्वारा घर घर में जा जा करके वो वाकई में कितना ऑथेंटिक है। आज एक अनसर्टेनिटी का एनवायरनमेंट बना हुआ है, ठीक है, और उसमें इस तरीके से सेंसस कंडक्ट करना कम चैलेंजिंग टास्क नहीं होगा। और caste की इंफॉर्मेशन लोगे तो इसके लिए और भी चैलेंजेस क्रिएट होने शुरू हो जाएंगे, जिसमें आप ये देख सकते हो कि कितनी caste है, कौन-कौन से स्टेट में या कौन-कौन से रीजन्स में caste मतलब कौन-कौन से रीजन्स में वो कन्फाइंड है। नॉर्दर्न इंडिया की जो caste है क्या वो साउथ इंडिया में भी है, या फिर आप देखोगे कि रूरल अर्बन जो डिवीज़न है उसमें भी caste का जो मुद्दा है वो बहुत ज़्यादा डाइल्यूट होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्यों कि जितना रिजिडिटली रिजिडिटी गाँवों के अंदर देखने को मिलती है उसके कंपैरिजन में शहरों में क्लास का मुद्दा आ जाता है। तभी तो बोला ना राइटर्स ने कि बोले Capability पे जाओ ना कि आप caste पे जाओ। इंडियन Population बहुत ज़्यादा डायनेमिक्स का आप यूज़ करते रहते हो, बहुत ज़्यादा डायनेमिक है, मतलब वेरिएशन बहुत ज़्यादा आते रहते हैं। हम अगर आप आज के टाइम पे अगर caste के नाम पे कोई सेंसस कैलकुलेट करें, सेंसस कंडक्ट करें, पर पता पड़ा कि caste क्या इतनी इंपॉर्टेंट है जिसकी वजह से हम इस पैरामीटर पे फोकस करें, इसके बजाय दूसरे पैरामीटर्स भी अवेलेबल है, फॉर एग्जांपल एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ऑक्यूपेशन, सेक्स, बोला इसके नाम पे हम अगर डेटा कलेक्ट करें जिससे कि इंटरनेशनली दूसरे कंट्रीज़ के साथ में भी हमारा डेटा इजीली कंपेयर किया जा सके, तो उन पर तो अगर एनर्जी एफर्ट्स लगाए जाए तो फ़ायदा भी है। पर अगर हम caste का नाम लेकर के या रिलीजन का नाम लेकर के अगर सेंसस कंडक्ट करते हैं तो उस केस में बोला इतनी ज़्यादा वायबिलिटी नहीं है, वो भी उस टाइम पे जब पेंडेमिक ऑलरेडी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, राइट। तो ऐसे में जो इम्प्लीकेशंस हैं उनको गेज करना, that means उनको मेज़र करना बहुत मुश्किल हो जाता है। जो भी अभी एन्यूमरेशन हो रहा होगा caste के बेसिस पे सेंसस अगर कंडक्ट की जाती है। आगे राइटर्स ये बताना चाह रहे हैं कि हमारे यहाँ पर डिकेडल सेंसस है, इसमें क्या फोकस में रखा जाता है कि रजिस्ट्रार जनरल जो है वो डेटा कलेक्ट करेंगे, उसके बाद में ये देखा जाता है कि एज सेक्स कॉम्पोजिशन में कितना वेरिएशन आ गया, मतलब कि हमारे यहाँ पर जी, जीरो से लेके पंद्रह और जीरो से लेके चौदह, पंद्रह से लेके उनसठ और मतलब फिफ्टी नाइन और सिक्सटी, मोर देन सिक्सटी ईयर्स की जो एज कैटेगरी है, इस कैटेगरी के अंदर देखें तो कितने बच्चे हैं, कितने यूथ हैं, कितने यंग हैं और कितने बूढ़े लोग हैं इंडिया में, वो हर दस साल में वेरी करते रहते हैं। वैसे तो हर दिन चेंज होता रहता है ये डेटा, पर हमारे यहाँ पर हर दस साल में सेंसस कंडक्ट होती है तो हर दस साल में ये कर, करते हैं। इसके अलावा मेल एंड फीमेल का जो रेशियो है Population वाइज वो, तो इन दोनों चीज़ों को जब हम ले तो वो चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं किसी भी Population के लिए, किसी भी कंट्री की Population के लिए। अगर हम इन चीज़ों को प्रोजेक्ट करके टारगेट करें तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके आगे।
एक एक घर में जाकर के सेंसस का डेटा कलेक्ट किया जाता है, जैसे कि हाउस होल्ड में कितने लोग हैं, कितने लोग क्या काम करते हैं, क्या एसेट्स हैं उनके पास में, मैरिटल स्टेटस, एजुकेशन, माइग्रेशन, इन सब के बारे में डेटा हमें मिलेगा जब 2021 की सेंसस कंडक्ट हो जाएगी और हम उसको कंपेयर करेंगे 2011 से, तब हमें पता पड़ेगा कि वाकई में कितना क्या वेरिएशन आया। बट एक्चुअल में जब इस डेटा को कंपेयर किया जाएगा ना, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो तो अननोन रह जाएंगी। ठीक है, अब सर्वे में आप इंक्वायरी करोगे, साथ में ये भी देखते हैं कि जो भी Population कॉम्पोजिशन में वेरिएशन आ रहा है उसको हम देखेंगे, चाहे सेक्स वाइज देखें चाहे एज वाइज देखें। इसके अलावा अलग अलग रीजन में डिस्ट्रीब्यूशन भी देखा जाएगा। तो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और वो भी एक साल डिले हो चुका है, तो ऐसे में कुछ एडिशनल काम करना शायद वो एक्सपेरिमेंट रिस्की हो जाएगा, ये बताना चाह रहे हैं राइटर्स। इसके अलावा पिछला ये जो दशक गया है 2011 से लेकर के 2020 और ये अभी 21 चल रहा है, तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो टेंडेंसी देखने को मिली है वो है रैपिड फर्टिलिटी डिक्लाइन, कि एक माँ अपनी जो रिप्रोडक्टिव एज होती है उसमें जो बच्चों का नंबर होता है ना पैदा होने का, वो बहुत हद तक डिक्लाइन कर गया है। इसके अलावा मोबिलिटी है वो भी बहुत ज़्यादा राइज हुई है, माइग्रेशन बहुत ज़्यादा राइज हुआ है, और ये दो चीज़ें तो हैं ही। और तीसरा फिर इस डिकेड के एंड में आते आते पेंडेमिक की डिवास्टेशन, पेंडेमिक की वजह से बहुत ज़्यादा डेथ्स हो गई हैं। तो ऐसे में ये जो डेटा है ना फर्टिलिटी डिक्लाइन का, मोबिलिटी that means migration और पेंडेमिक की वजह से फर्टिलिटी, इनको अन्यूमरेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमें जब तक यही नहीं पता पड़ेगा, एक्यूरेट और रियलिस्टिक डेटा ही हमारे पास में नहीं आएगा, तो कैसे हम प्लान कर पाएंगे। डेटा और स्टैटिस्टिक्स इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है कि जब को, कोई भी पॉलिसी फॉर्मुलेशन होता है ना, तो उसको टारगेटेड मैनर में वहाँ तक डिलीवर किया जा सके, जो भी बेनिफिशियरीज हैं या जो भी डिजर्व करता है बेनिफिट्स को उस पर्टिकुलर पॉलिसी का यूज़ करते हुए, राइट। आज अगर देखा जाए तो फोर्टीन फाइव ईयर प्लान है, उसकी शुरुआत है। देखो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान 2017 में ख़त्म हो गया था, उसके बाद में फाइव ईयर प्लान्स को तो डिसकंटिन्यू कर दिया, पर फिर भी अगर इसी चीज़ को कंटिन्यू करें तो ये जो टेन्योर है अभी 2022 से जो स्टार्ट हो जाएगा, that is fourteen five five year plan. पर वही चीज़ है कि क्या हमारे पास में प्लानिंग एक्सरसाइज करने के लिए इफेक्टिव डेटा अवेलेबल है? रियल नंबर में हमारे पास में सेंसस का एक्यूरेट डेटा अवेलेबल नहीं होगा तो फिर बाद में पॉलिसी एक्यूरेसी नहीं आ पाएगी। देखो अगर Population के डिस्टिंक्ट फीचर से अगर बात करें तो उसमें ग्रोथ कितनी हुई है, और वो भी ये देखा जाता है कि कितने लोग बूढ़े हो गए, कितने बच्चे अभी नए पैदा हुए हैं, इन सारी चीज़ों का डिटेल हमारे पास में अवेलेबल, क्योंकि हमारा फोकस क्या है, इंडिया को प्रोग्रेस करवाना। अब प्रोग्रेस आप करवाना चाहते हो तो ह्यूमन बीइंग जो है आप उसको ह्यूमन रिसोर्स बनाते हो और ह्यूमन रिसोर्स को फिर बाद में ट्रेनिंग, स्किल्स ये प्रोवाइड करके आप उसको तैयार कर लेते हो ह्यूमन कैपिटल के तौर पे। और ह्यूमन कैपिटल के बारे में अगर हमें नहीं तैयारी है, नहीं पता है, तो कैसे हम हमारी जो कमियां हैं उनको सॉर्ट आउट कर पाएंगे कि जी हमारे यहाँ पर इतनी वर्कफोर्स है जो 15 से 59 इयर्स एज का जो ग्रुप होता है that is workforce. उस वर्कफोर्स में कितने लोग विलिंग है जो जॉब करना चाहते हैं, that is labour force. और उस लेबर फोर्स में से कितने लोगों को रोजगार मिला, that is जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं वो एम्प्लॉयड हो गए। और जो लोग रोजगार नहीं मिल पा रही है लेबर फोर्स के, वो लोग, वो हिस्सा जिनको रोजगार नहीं मिल पा रहा है वो अनएम्प्लॉय अनएम्प्लॉयड है। तो उसकी वजह क्या है, उसकी क्वालि उन लोगों की क्वालिटी कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे इमर्जिंग लेबर मार्केट की डिमांड डिमांड के हिसाब से उनकी एडेप्टेबिलिटी बढ़ा सकते हैं, मतलब उनको स्किल दे सकते हैं, तब जाकर के ही तो रोज़गार की व्यवस्था की जाएगी। जब हमें यही नहीं पता कि हमारे देश में बेरोज़गारी कितनी है, जब हमारे पास में यही अवेलेबल प्रॉपर डेटा या एक्यूरेट डेटा, देखो हमारे पास में पीरियोडिक लेबर फोर्स का डेटा तो आता है, पर साथ साथ में सेंसस का डेटा भी आ जाए तो और ज़्यादा एक्यूरेसी आती है, क्योंकि हमारे पास में मल्टीपल रिसोर्सेज हो जाएंगे ना, तो उससे फिर एक एनालिटिकल अप्रोच लाई जा पाएगी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के द्वारा। इसके अलावा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ अब धीरे धीरे रिन्यू हो रही है पेंडेमिक के बाद में, तो ये जो नेगेटिविटी का माहौल बना हुआ ना सारा, जो भी अभी इकोनॉमी रुकी हुई है पेंडेमिक की वजह से, डिवास्टेशन है, इसको भी रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि economy is all about the confidence. अगर आप कॉन्फिडेंट हो तो इकोनॉमी ऑटोमेटिकली राइज करेगी। आप खुद देखो, जब आप कॉन्फिडेंट होते हो तो आपकी पढ़ाई कितनी पोटेंशियल, कितनी स्पीड से होती है। दूसरे अगर देखो, अगर वहाँ पर हमारा कॉन्फिडेंस थोड़ा सा भी डाउन है तो अच्छे अच्छे जो बिजनेस खोल के बैठते हैं वो भी एकदम फ्लॉप हो जाता है। तो caste के बेसिस पे अगर डेटा को कलेक्ट करने की एक्सरसाइज करी जाती है तो देखो ये केवल और केवल मैटर को कॉम्प्लेक्स बनाएगी। इसके अलावा caste रिडन सोसाइटी को अगर हम प्रमोट करेंगे तो वो तो देखो फिर बाद में और ज़्यादा मुश्किलें पैदा करेगा, क्योंकि caste के चक्कर में ऑलरेडी सोसाइटी में कितने गैप्स हैं। इसकी बजाय और ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उन पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके अलावा राइटर्स ये बोलना चाह रहे हैं कि caste हायरार्कीज़ की बात करें तो अलग अलग रीजन में, चाहे नॉर्थ इंडिया की बात करो, south India, north west, north east, central India, तो यहाँ पर कोई एक तो पैटर्न है नहीं, तो बहुत ज़्यादा वैरायटी है और caste एक नहीं है, और उन caste में भी अलग अलग मतलब सब caste भी देखने को मिलेगी। तो वहाँ पर फिर वो जो आप इस पूरे डेटा को जनरेट करने बैठोगे ना, तो ऑलरेडी डिले हो रखा है, और ज़्यादा डिले होना शुरू हो जाएगा। अगर caste की अगर बात करें तो हमारे यहाँ पर डेप्रिवेशन या फिर जो एडवर्सिटीज़ है उनसे एसोसिएशन caste का बहुत ज़्यादा है। मतलब वो कि जो लोअर caste है उनको बहुत ज़्यादा मतलब डेप्रिवेशन या फिर जो भी ये कह सकता है ना कि उनको फ़ायदे बेनिफिट्स नहीं मिल पाते हैं, ये बात ठीक है। पर ये कितना एक बहुत बड़ा डिफ़िकल्ट सिचुएशन क्रिएट हो जाएगा कि जब एक चीज़ पे फोकस किया जाए जिसकी बजाय हमारे पास में दूसरे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। वो दूसरे ऑप्शंस क्या क्या हैं, जैसे एज के नाम पे, सेक्स के नाम पे, रेजिडेंस के नाम पे, ऑक्यूपेशन के नाम पे, रिलीजन के नाम पे, इनके नाम पे हम ऑलरेडी डेटा कलेक्ट करते हैं। और साथ में जब ऑक्यूपेशन का नाम आ गया, इसका मतलब पता पड़ जाएगा कि कौन से हाउस होल्ड के पास में रोजगार किस तरीके का है, कौन वीक है, कौन फॉरवर्ड है, वो सारी चीज़ें। इसके अलावा अगर हम caste के बेसिस पे करते हैं कंडक्ट, तो वो अर्बन रूरल वाला डिवीज़न ऑलरेडी बता ही दिया कि अर्बन एरियाज़ में एनोनिमिटी बहुत ज़्यादा रहती है, मतलब क्लैरिटी नहीं रहती कि कौन किस caste से बिलोंग करता है, क्योंकि वहाँ पर जो एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती है किसी भी इंडिविजुअल के द्वारा, तो वो कोई ऐसा नहीं है कि caste स्पेसिफिक कुछ एक्टिविटीज़ हो, ठीक है। तो caste आइडेंटिटीज़ को रिकॉग्नाइज करना शहरों में बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर जो लोग हैं वो फोकस किसी और चीज़ों पे करते हैं, जैसे cosmopolitanism, that means urbanisation, urban lifestyle, education, इन चीज़ों पर वो फोकस करते हैं। तो रूरल अर्बन डिवाइड ये भी एक मुश्किल क्रिएट कर देगा। रीजनल डिवीजन, नॉर्थ और साउथ, इसमें भी तो कंट्री को आप अगर डिवाइड करके caste को कंडक्ट, caste बेसिस पे सेंसस कंडक्ट करोगे तो पता पड़ेगा कि किसी एक रीजन के अंदर एक्स वाई जेड caste है वो तो फॉरवर्ड है, दूसरे दूसरे स्टेट में या रीजन में चले गए तो वो एक्स वाई जेड caste है वो बैकवर्ड में कंसिडर हो रही है। तो ये चीज़ें क्या हो जाएंगी, एम्बिग्यूटी क्रिएट करती चली जाएंगी। तो कंसिडरेशन के लिए हमारे पास में ऑलरेडी दूसरे एट्रीब्यूट्स हैं और वो एट्रीब्यूट्स ऐसे होने चाहिए जिनको हम आइडेंटिफाई करके और उनके, उनके लिए गवर्नमेंट इंटरवेंशन कर सके। मतलब सरकार को जब ये पता पड़ जाए कि जी हमारे पास में सेक्स, सेक्स का जो रेशो है वो बहुत ज़्यादा डिक्लाइन कर रहा है, या फिर ऑक्यूपेशन की बात की जाए तो इस पर्टिकुलर रीजन साउथ इंडिया के अंदर ये प्रॉब्लम है या नॉर्थ इंडिया में कोई ये प्रॉब्लम है, तो इन एट्रीब्यूट्स को अगर हम आइडेंटिफाई करेंगे ना तो सरकार उसके हिसाब से पॉलिसी फॉर्मुलेट कर पाएगी। जैसे एजुकेशन के लिए हो गया, ऑक्यूपेशन के लिए, कोई और दूसरा एंडोमेंट, तो बोले इन इस तरीके के एट्रीब्यूट्स, इस तरीके के फीचर्स पे फोकस करने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि हम जो रिजिड सिस्टम है जो कि कॉम्प्लेक्स बना देगा प्रोसेस को, उस पर स्टिक करें। तो राइटर बोल रहे हैं कि देखो हमें डिस्ट्रीब्यूशन और रिस्पॉन्स, इन दो चीज़ों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। अगर सेंसस प्रॉपरली कंडक्ट हो जाता होता है ना, तो इसका फ़ायदा ये होता है कि सरकार को पता पड़ जाता है कि कहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, उसकी मेजरमेंट पता पड़ गई तो उसके हिसाब से सरकार अपनी डिस्ट्रीब्यूशन की जो स्कीम्स है उनको उसके हिसाब से प्लान कर पाएगी। और दूसरा, जब ये पता पड़ जाएगा कि डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पर क्या है, उसके हिसाब से फिर उसका रिस्पॉन्स भी पता पड़ जाए, तो ये देखा जा सकता है कि पॉलिसी में भी क्या कमियां हैं, अमेंड क्या करना है पॉलिसी के अंदर। तो डिस्ट्रीब्यूशन और रिस्पॉन्स ये दो इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट्स हैं और इनके लिए जो हम टारगेट करना चाह रहे हैं वो caste से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दूसरे एट्रीब्यूट्स ऑलरेडी अवेलेबल है, उन्हीं पर फोकस करें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। तो सेंसस में जो भी डेटा हम एन्यूमरेशन करें, जो भी डेटा हम कलेक्ट करें, तो उसमें ज़रूरत है कि वो क्वालिटी डेटा हो और एक्यूरेट हो, ठीक है, कहीं पर एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए। और हमारे पास में Population की जो डायनामिक्स है, चाहे वो सेक्स, एज, कॉम्पोजिशन की बात करो या कोई और, तो इसमें हमें नैरोनेस और रिग्रेसिव आउटलुक है ना, इसको छोड़ने की ज़रूरत है। और जो रिक्वायरमेंट है हमारी वो है ह्यूमन कैपिटल को ट्रांसफॉर्म करना, उसके लिए जो भी एट्रीब्यूट्स हैं उन पर हमें फोकस करने की ज़रूरत है सेंसस के टाइम पे। तो ये था कि सेंसस हमें caste के बेसिस पे क्यों कंडक्ट नहीं करनी चाहिए। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि सेंसस caste बेसिस पे क्यों कंडक्ट करनी चाहिए, जो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज डिमांड कर रही है ना वो। इससे क्या हो जाएगा, एक बैलेंस्ड आपके पास में Idea बन जाएगा। और एक दूसरे के कमेंट जरूर देखा कीजिए आप, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Reframe द रूल। देखो अभी जो ई कॉमर्स रूल्स रिलीज किए गए थे डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर के द्वारा, उनको देखो सरकार के ही लोगों के द्वारा ऑब्जेक्शन का सामना करना पड़ रहा है, जिनमें एक तो है नीति आयोग के वाइस चेयरमैन जिनका नाम है राजीव कुमार, और दूसरी तरफ है जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में department for promotion of industrial and internal trade DPIIT, इनके द्वारा भी अपनी तरफ से मतलब एक तरीके से ऑब्जेक्शन राइज किया है, और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने भी अपनी तरफ से रेड फ्लैग दिखाया है इन रूल्स को। अभी फ़िलहाल जो कंज्यूमर अफेयर मिनिस्टर हैं वो हैं पीयूष गोयल जी, और ये कॉमर्स अफेयर मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री को भी लीड करते हैं। तो ऐसे में जो प्रॉब्लम है वो कुछ ऐसी है कि जो नए draft e commerce rule release किए गए ना, तो इनमें कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिसकी वजह से ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस है वो हमारे यहाँ पर हार्म हो सकता है। जो हम इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करना चाहते हैं उस इन्वेस्टमेंट को नुकसान पहुँच सकता है। अब देखो इसके लिए क्या-क्या मुद्दे थे जिनको अभी एक तरीके से ऑब्जेक्ट किया गया है ये डिफरेंट सेक्शन ऑफ गवर्नमेंट गवर्नमेंट के द्वारा। देखो नंबर वन है फॉल बैक लाइबिलिटी क्लॉज। इसमें सिंपल सी बात है, देखो ई कॉमर्स प्लेयर्स का काम क्या है, वो एक सेलर से अपना प्रोडक्ट लेंगे और जो कंज्यूमर है उस तक पहुंचा देंगे, बस एक बिचौलिए का काम कर रहे हैं। तो इस बिचौलिए के ऊपर अगर आप ये जिम्मेदारी लगा दो कि आप हमें जो प्रोडक्ट दिला रहे हो या दिखा रहे हो उस प्रोडक्ट के अंदर तो कमियां थी और आप उसके लिए कॉम्पनसेशन दो, तो राइटर एक तो ये बोल रहे हैं कि हमारे यहाँ पर जो Investment Models की बात करें ना, जिसमें हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करते हैं ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स के लिए, वो हमारा मॉडल है मार्केट प्लेस मॉडल। हम इन्वेंट्री मॉडल पे ऑपरेट नहीं करते हैं। मार्केट प्लेस मॉडल का मतलब तो सिंपल सा ये है कि जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं वो अपना कोई मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस नहीं रखेंगे और कोई भी अपना खुद का प्रोडक्ट है वो अपने प्लेटफॉर्म पे प्रमोट नहीं करेंगे।
समझ गए? तो ऐसे में अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या बड़ी बड़ी जो रिलायंस, टाटा जैसी बड़ी कंपनियां अब उतर चुकी हैं मार्केट में, तो उन कंपनियों के ऊपर ये ऑब्लिगेटरी है कि वो मार्केट प्लेस पैटर्न के ऊपर ही काम करे। इसका मतलब क्या हो गया कि जितने भी छोटे बड़े मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके साथ में ये ई कॉमर्स कंपनीज कोलैबोरेट करेंगी और उसके बाद में उनके प्रोडक्ट को अपने प्लेटफॉर्म पे शो करेंगी इंटरनेट पे, और जो यूज़र है वो कंज्यूमर है वो उन उस प्लेटफॉर्म पे जा कर के और परचेज कर लेगा। तो ये केवल और केवल एक फैसिलिटेटर का काम कर रहे हैं। अब ऐसे में अगर ये प्रोडक्ट बेकार आ गया और कंज्यूमर को नुकसान हो गया तो इसकी जिम्मेदारी इन नए ड्राफ्ट रूल्स के हिसाब से इन कॉमर्स ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म की निर्धारित की जा रही है, जो कि बिल्कुल गलत है। क्योंकि अगर यहाँ पर ये इन्वेंट्री मॉडल पे काम करते तो इनके खुद के प्रोडक्ट होते और खुद के प्रोडक्ट्स को ये मैनेज करते, होल्ड करते, स्टॉक करके रखते, फिर बाद में बेचते, तो तो देखो जिम्मेदारी बन सकती थी इनकी। पर ये फॉल बैक लाइबिलिटी क्या कर रही है इन नए ड्राफ्ट रूल्स के अंदर कि भाई मैन्युफैक्चरर नहीं, ये जो मीडिएटर है ना, इनकी जिम्मेदारी है कि ये प्रोडक्ट क्यों बेच रहे हैं ऐसा। तो सवाल ये है कि इसको करेक्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि सेलर जो है और बायर है उनको कनेक्ट करने का काम ही कर रही है ये कंपनीज। तो ऐसे में जो सेलर है, मैन्युफैक्चरर है, उसकी जिम्मेदारी निर्धारित होनी चाहिए। और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 2019 है ना, उसमें सेलर के ऊपर ही ये जिम्मेदारी है, मतलब जो प्रोड्यूसर है ना, मैन्युफैक्चरर है, उसी पर जिम्मेदारी है, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर जिम्मेदारी नहीं है। तो पहला तो ये मुद्दा आ जाता है। इसके अलावा जो फ्लैश सेल्स होती है ना, जो भी अचानक से यूँ आता है कि हाँ जी पाँच दिन तक गांधी जयंती का पैकेज चल रहा है या फिर दिवाली पैकेज अब आने वाला है, तो उन सेल्स को बंद कर रखा है। इससे ही बोले क्या नुकसान है पता नहीं, कंज्यूमर को तो इससे फ़ायदा होता है, जबकि कि कंज्यूमर को कॉम्पिटिटिव और सस्ती प्राइसेस के अंदर अच्छे प्रोडक्ट मिल जाते हैं। पर यहाँ पर ये सवाल आ गया कि आप फ्लैश सेल जो ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स कंडक्ट कराते हैं उनको आप रोकने की कोशिश कर रहे हो। तो इसको नीति आयोग के वाइस चेयरमैन ने क्या कहा है कि बोले ये तो एक तरीके से ओवर रीच है, मतलब जितना provision department of consumer affair के पास में होना था, जितनी उनकी पकड़ थी, उससे भी ज़्यादा दूरी तक का कानून उन्होंने बनाने की कोशिश कर दी। इसके अलावा एक फेयर अपॉर्चुनिटी आप क्रिएट कर सकते हो। एक तो डोमेस्टिक प्लेयर्स के लिए क्रिएट, मतलब ये बोला कि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म को हम रेगुलेट इसलिए करना चाहते हैं जिससे कि जो डोमेस्टिक प्लेयर्स हैं उनके लिए एक फेयर अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जा सके। तो वहाँ पर जो ऑब्जेक्शन आया है उनका कहना एक ही है कि यहाँ पर आप कंज्यूमर के ऊपर फोकस करो ना, क्योंकि आप कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री हो, है ना। डोमेस्टिक प्लेयर्स के ऊपर इनका काम करना ये तो कॉमर्स मिनिस्ट्री होगी, कॉर्पोरेट अफेयर मिनिस्ट्री होगी, वो देख लेंगी, राइट। आप कंज्यूमर की प्रोटेक्शन के लिए काम करो, राइट। ये पॉइंट यहाँ पे निकाला जाता है। इसके अलावा राजीव कुमार के द्वारा ये कहा, ये जो रूल्स हैं बोले ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन से भी दूर की बात करने लग गए हैं, तो ये तो ओवर रीच है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन के ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री को, उनका ज्यूरिसडिक्शन इतना ही है।
मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर है, उन्होंने भी अपनी तरफ से ये बात कही है कि जो ये आपके पास में आप जो नए ड्राफ्ट रूल्स लेकर के आ रहे हो, ये तो कंपटीशन एक्ट जिसके तहत competition commission of India operate करता है, बोले इन दोनों के बीच में ओवरलैपिंग भी आ रही है, तो ये और एक प्रॉब्लम हो जाएगा कि मतलब एक चीज़ को रेगुलेट करने के लिए आपके पास में दो दो रेगुलेशंस अवेलेबल है, तो आप किसकी अप्लाई करोगे। वही बात कि इंश्योरेंस कंपनीज में कोई प्रॉब्लम आने लग गई और वो इंश्योरेंस कंपनियां ऐसी हैं जो जिन्होंने अपने आप को स्टॉक एक्सचेंज पे एनलिस्ट कर रखा है, तो सेबी रेगुलेट करेगा, इरडाई रेगुलेट करेगा। कॉन्फ्लिक्ट था, बोलो वो का वो कॉन्फ्लिक्ट आ जाएगा और बचेगा क्या, केवल और केवल फॉरम शॉपिंग। बार बार लिटिगेशन पे लिटिगेशन लगाई जाएगी और अलग अलग फॉरम के अंदर केस अटके रहेंगे और उससे फ़ायदा क्या होगा, केवल और केवल इंडिया की जो इमेज है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में वो डाउन होती चली जाएंगी। तो ऐसे में रेस्ट्रिक्टिव रेगुलेटरी आर्किटेक्चर अगर हम तैयार करेंगे ना तो देखो बहुत मुश्किल हो जाएगा। चाहे आप कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स को लूज, मतलब इनके ऊपर अगर आप कानून बना रहे हो तो फिर बाद में ये जो ट्रेडिशनल ब्रिक एंड मोर्टार वाले स्टोर्स हैं इनके लिए क्यों नहीं तैयार होता। तो पॉइंट क्या आ रहा है कि ब्यूरोक्रेटिक डिस्क्रिशन, ब्यूरोक्रेट्स वही रेड टेपिज्म वाला मुद्दा कि अपने मन से अपने हिसाब से प्लानिंग कर लेते हैं और साथ में ये प्लानिंग में भी एम्बिग्यूटी, क्लैरिटी कहीं पे नहीं है, अनक्लैरिटी बहुत ज़्यादा है और ड्राफ्ट रूल्स हैं ये बहुत ज़्यादा अप्रीहेंशन राइज कर रहे हैं लोगों के दिमाग में, शक की जो कहते हैं ना डाउट की जो पॉइंट है वो क्रिएट करते चले जा रहे हैं। तो कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है यहाँ पर, किसी और को प्रोटेक्ट करने के लिए तो और भी ज्यूरिसडिक्शन के लिए अलग अलग मिनिस्ट्री अलग अलग डिपार्टमेंट्स काम कर रहे हैं। तो राइटर एक ही चीज़, लास्ट में एडिटर एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि इम्पेरेटिव ये है कि पॉलिसी है ना वो, मतलब पॉलिसी है ना वो सोच समझ करके जो रिक्वायरमेंट है उनके हिसाब से फॉर्मुलेट होनी चाहिए। कंज्यूमर वेलफेयर को ध्यान में रखो, कंज्यूमर प्रोटेक्शन मिनिस्ट्री, ना कि आप कॉन्स्ट्रिक्टिंग अप्रोच बनाओ, नैरोनेस नहीं आनी चाहिए, कंप्रेस मत करो आप मार्केट को, ये बताया जा रहा है। तो इसके अंदर जो भी ऑब्जेक्शन था वो हमने देखा, आगे देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Khadi in name alone. Article को लिखा है जया जेटली जी ने। देखो अभी आपको पता ही है आज गांधी जयंती है, तो गांधी जयंती के टाइम के ऊपर अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अपने मन की बात में स्टेटमेंट दी है कि हमें खादी ज़्यादा से ज़्यादा पहननी चाहिए। रक्षाबंधन के दिन भी पहले भी एक मन की बात में अपने स्टेटमेंट दिए थे कि खादी की राखी पहननी चाहिए। और खादी को प्रमोट करने में देखो सबसे इंपॉर्टेंट एक इंडिविजुअल है, वो है महात्मा गांधी। ठीक है, अब एक आप एक बार आप इमेजिन करो कि हाँ चरखा चलाते हुए गांधी जी जैसे साबरमती आश्रम की जब भी इमेज आती है, जैसे डोनाल्ड ट्रंप आए थे विजिट पे तो वहाँ पे गए थे साबरमती आश्रम, और वो वीडियो अभी भी बहुत ज़्यादा फेमस है यूट्यूब पे। तो ऐसे में खादी की जब आइडिया आता है ना तो यूँ आता है कि कोई चरखा घुमा रहा है, किस तरीके से काम कर रहा है। तो एक ज़माना था जब पूरा सब कॉन्टिनेंट इंडिया जो था वो आप सब कॉन्टिनेंट ऑफ साउथ एशिया आप बोल सकते हो या इंडियन सब कॉन्टिनेंट, राइट, तो वो सारा का सारा खादी जैसे कपड़ों के ऊपर डिपेंडेंट था, कॉटन बेस्ड। ओके, अब आप देख सकते हो कि खादी का अगर होम मतलब आपके जो रूरल एरियाज के अंदर खादी का दूसरा नाम एक और फेमस है, that is khaddar. Okay, अब इंडिया, बांग्लादेश और पाकिस्तान तीनों के अंदर बहुत फेमस रहा हुआ है, और आज भी बांग्लादेश और पाकिस्तान के अंदर तो कॉटन के कम प्रोडक्शन नहीं है, राइट। पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा कॉटन प्रोड्यूस होता है। सवाल ये है कि क्या हाथ से प्रोड्यूस किया जाता है? जिस चीज़ को महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका से लेकर के इंडिया तक और ऑल ओवर वर्ल्ड प्रमोट करने की कोशिश की थी, वो चीज़ें थी कि कॉटन का जो शॉर्ट स्टेपल कंटेंट आता है, जो कॉटन आती है ना, जैसे आप देखते हो नरमा जिसको बोलते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, नरमा में क्या होता है कि जो कॉटन प्लांट होता है उसमें में से एक्सट्रैक्ट किया जाता है कॉटन कंटेंट, और उसके अंदर जो बीच में होता है उसका बीज, सीड, उसको अगर रिमूव कर देते हो तो उसके बाद में कॉटन बच गया। और उस कॉटन का भी अगर स्टेपल मतलब धागा जो है उसकी लेंथ है अगर छोटी है तो उसको यूज़ किया जाता था गांधी जी के द्वारा, क्योंकि वो नेटिव था इंडिया के लिए, राइट। इंडिया की जो कॉटन है वो शॉर्ट थ्रेड की होती है, जबकि अमेरिकन कॉटन होती है वो बड़ी होती है, और इजिप्शियन कॉटन है उसका भी लेंथ अच्छा खासा होता है। तो पॉइंट क्या है कि शॉर्ट स्टेपल्ड ऑर्गेनिकली जो ग्रोन कॉटन हुआ करता था उसको गांधी जी अपने हाथों से बुनते थे, उसकी कताई करते थे, स्पिनिंग किया करते थे, वीविंग किया करते थे, तब जा कर के वो कपड़ा बनता था। तो सवाल ये है कि यहाँ पर तो मैनुअल लेबर की बात की थी उन्होंने, हैंडलूम को प्रमोट करने की बात की थी, पर आज जो हम प्रोडक्ट देखते हैं उनमें दिखावट तो बड़ी अच्छी लगती है कि हाँ जी ये खादी का प्रोडक्ट है, पर क्या रियल में वो प्योर खादी है? बिल्कुल भी नहीं है। उस प्रोडक्ट के अंदर आप यहाँ पर देखोगे कि मतलब आप ये देखोगे प्लास्टिक के भी थ्रेड्स वहाँ पे मिल जाएंगे उनको बनाने के लिए। मतलब कॉटन के बजाय आज जो खादी के नाम पर या खादी के मार्क के बेसिस पे, खादी के टैग के नीचे जो प्रोडक्ट बिकते हैं, बिकते हैं, बोलो वो पॉलीमर्स जो केमिकल से बने होते हैं, केमिकल बेस्ड इंडस्ट्री पे based, right, leather industry, non edible oil, या फिर जो साबुन बनाने का जो प्रोडक्ट होता है वो, या फिर जो कॉटेज मैच इंडस्ट्रीज़ हैं वो, या फिर इससे भी बुरा हाल तो तब जब प्लास्टिक इंडस्ट्री भी इसमें इन्वॉल्व है और उनके प्रोडक्ट्स को खादी के नाम पे बेचा जा रहा है और लोग खुश खुश पहन रहे हैं, ठीक है। तो बोले खादी का एक्चुअल में प्रमोशन करने की ज़रूरत वैसे थी ही नहीं, पर फिर भी Khadi and village industry commission establish किया जाता है ministry of small and medium industries के तहत। ये तो केवल और केवल ये एक तरीके से आपने क्या कर दिया, कॉरपोरेटाइजेशन कर दिया। जबकि गांधी जी ने तो कॉटेज इंडस्ट्री प्रमोट करने की बात की थी कि हर एक इंडिविजुअल इस चरखा को या फिर खादी का जो प्रोडक्शन है वो अपने हाथों से करे, या फिर वो लोग कम से कम अपने इस, इस काम को एक्सपेंड करें जो लोग इस पर अपनी रोजी रोटी कमाना चाहते हैं। पर सवाल यह है कि जब से KVIC आया है तब से कॉरपोरेट सेक्टर ने भी अपना हाथ आजमाना शुरू कर दिया, और इसी के साथ साथ में कॉरपोरेट सेक्टर को प्रमोशन देना और अपनी रेलेवेंस बनाए रखने के लिए इस KVIC ने, Khadi and village industry commission ने एक पॉलिसी डिक्लेयर की है और उसको हम बोल रहे हैं खादी मार्क रेगुलेशन।
2013 में आता है। और इस रेगुलेशन में क्या प्रोविज़न थे कि जो भी खादी का प्रोडक्ट बेचना चाहता है और अपने प्रोडक्ट के अंदर खादी नाम यूज़ करना चाहता है तो उसको लाइसेंस लेना पड़ेगा इस खादी मार्क रेगुलेशन के तहत KVIC से। अब आप एक चीज़ बताओ कि कोई बंदा छोटे लेवल पे खादी का काम करना चाहता है और वो प्रोडक्शन अगर करे तो उसको KVIC से लाइसेंस लेना पड़ेगा, लाइसेंस के लिए उसको पचास हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। तो ऐसे में तो आपने क्या कर दिया, एक तरीके से गांधी जी का जो आइडिया था ना उसी को फेल कर दिया। अगर हैंड स्पिनिंग हो या हैंड वीविंग हो तब तो जाकर के प्योर खादी का कंटेंट बनेगा, पर आज का क्या खादी का प्रोडक्ट जो बिक रहा है वो प्योर कॉटन है? पहली चीज़ तो प्योर कॉटन नहीं है। दूसरी चीज़, क्या वो हैंडमेड है? जी बिल्कुल भी नहीं, आजकल तो मशीनों से बनने लगे हैं। इसके लिए KVIC के डिपो पे जो भी प्रोडक्ट मिलते हैं जिनको, या फिर आप कह सकते हो कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के जो कितने भी आप हार्ट्स देख लो, दुकानें देख लो, जो भी इनके आउटलेट्स हैं, वहाँ पर क्या प्योर, प्योर चीज़ बिक रही है जो गांधी जी प्रमोट करना चाह रहे थे या जो खादी का मेन कॉन्सेप्ट है, या फिर जो एक इंडिविजुअल को एम्पावर करने का जो कॉन्सेप्ट था गांधी जी का, वो क्या फुलफिल हो पा रहा है? बिल्कुल भी नहीं। यही है मेन प्रॉब्लम कि खादी का सर्टिफिकेशन प्रोसेस, मैकेनाइजेशन और इम्प्योरिटी, इन तीनों चीज़ें मिलाकर के खादी को इम्प्योर बना चुकी है। तो इसके आगे सजेशन दे रही है राइटर, वो देखते हैं। सजेशन से पहले एक और पॉइंट, वो ये कि मल्टीपल अथॉरिटीज़ वहाँ पर रेगुलेट करने के लिए बैठी है। एक तरफ तो आप मिनिस्ट्री की बात कर रहे हो, ministry of small and medium industry, जो कि जिसके अंडर में ये Khadi and village industry commission KVIC है जो ऑपरेट करता है, और दूसरी तरफ आप कॉरपोरेट्स को आपने एंट्री दे दी तो कॉरपोरेट अफेयर मिनिस्ट्री वहाँ पर अपना रोल प्ले करेगी कि नहीं, तो अथॉरिटीज़ के बीच में भी कंफ्यूजन है। ठीक है, हैंडस्पन जो पार्ट है वो रिमूव हो चुका है। आज कैटलॉग उठा करके देखो, प्रिंटेड साड़ी, पॉलिस्टर फैब्रिक, ये तो सारा आपको दिख रहा है, केवल और केवल उसका जो टेक्सचर है दिखने में वो केवल खादी का दिखता है, बाकी एक्चुअल में वो खादी नहीं है। तो MSMEs को आप प्रमोट होने नहीं देना चाहते हो। खादी के बेस पे जो काम एम्पावरमेंट का था वो हो नहीं पा रहा है। मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल का भी यहाँ पर रोल आ जाता है, क्योंकि अगर देखा जाए ना तो खादी के ही इक्वलेंट अगर दूसरे और काम जो हैंडमेड होते हैं, हाथों से काम किए जाते हैं, जिनमें आप देख सकते हो एम्ब्रॉयडरीज, जो कढ़ाई होती है कपड़ों पे वो, या जो चप्पलें हैं कोल्हापुरी चप्पलें, ये तो बोला है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल अपने अंडर में देखती है, और दूसरी तरफ खादी के लिए आपने अलग से मिनिस्ट्री बना रखी है। तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट वाली बात आ गई। ये तो एक तरीके से जो पैटर्न होना चाहिए यहाँ पर खादी को रेगुलेट करना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल को प्रॉपरली, राइट। तो हैंडीक्राफ्ट्स हैं वो खादी बेस्ड, वो ज़्यादा प्रमोट हो पाएंगे। अब उसके लिए भी आपने लाइसेंस वाला जो प्रोविज़न है वो कर दिया इस खादी मार्क रेगुलेशन के तहत, तो इसके लिए क्या किया जाए? तो राइटर लास्ट में एक ही चीज़ बोलती हैं कि भाई खादी को तो चलो इन्होंने पेटेंट करवा लिया, खादर नाम है ना, उसको यूज़ करके और जो इंडिविजुअल अपने घरों पे कॉटेज इंडस्ट्री लगा करके बेचना चाहते हैं ना अपने प्रोडक्ट को, तो खादर नाम से बेच दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और प्रमोट करो कि खादी नहीं खादर, प्योर तो क्या है खादर, कॉटन बेस्ड, हैंडमेड। अब आप देखो कि जब एक, एक हर एक कपड़े का, हर एक चीज़ का अपना खुद का एक फील होता है। खादी का अगर प्योर खादी का अगर कंटेंट आप उठा करके देखोगे तो एक तो थोड़ा मोटा मिलेगा, दूसरी चीज़ उसके अंदर जो टेक्सचर मिलेगा वो बिल्कुल different different thread, colour variation भी उसमें दिखता है। जैसे यहाँ पर वाइट है, बीच में लाइन ब्लैक आ गई, फिर वाइट आ गई, फिर ब्लैक, फिर बाद में बहुत वाइट, फिर एकदम ब्लैक, इस तरीके से शेडो बनती चली जाती है और ये कॉम्बिनेशन फिर बाद में खादी का जो टेक्सचर है उसको दे मिलता है। तो पॉलिस्टर ज़्यादा है, प्लास्टिक ज़्यादा है, और ये चीज़ तो मैंने खुद ने भी एक्सपीरियंस किया, शायद आपने भी एक्सपीरियंस की होगी कि दिखने में तो खादी जैसा है और कपड़ा उठा करके देखा तो पूरा प्लास्टिक। ओके, तो यहाँ पर खादी के बजाय खादर के नाम से भी तो प्रमोट किया जा सकता है ना, फिर ये पचास हज़ार की हेडेक नहीं रहेगी किसी के भी। ठीक है, आगे चलते हैं। वैसे तो मेन आर्टिकल्स थे वो तो हो गए पूरे हमारे, अब जो दो आर्टिकल्स हैं उनको एक बार देखते हैं। फिर ये आर्टिकल इधर देखो, journey to recovery, Piyush Goyal ji के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। ये यूनियन मिनिस्टर है, इन्होंने ये कहा है कि महात्मा गांधी जी की जयंती है दो अक्टूबर को, लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जयंती है दो अक्टूबर को ही। तो यहाँ पर अभी पेंडेमिक के बाद में जो रिकवरी की टारगेट हम कर रहे हैं उसके अंदर हमारी गवर्नमेंट बहुत ही ज़्यादा क्या बोलते हैं जोर और शोरों से लगी हुई है। इसके लिए मेन फोकस रखा जा रहा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट को प्रमोट करना, एंटरप्रेन्योरियल that means छोटे बड़े जो बिजनेसेस हैं, स्टार्टअप्स हैं, उनको प्रमोट करना और साथ में साइंटिफिक मेथड्स पर रिलाई करना। और उसका रिजल्ट ये है कि फार्मास्यूटिकल के बेसिस, इन्वेंशन के बेसिस पे आज इंडिया में दो इंपॉर्टेंट वैक्सीन्स का प्रोडक्शन हो रहा है और बाकियों पे रिसर्च चल रही है और वर्ल्ड का one of the largest vaccination programme India में कंडक्ट हो रहा है। ठीक है, आज इंडियन इकोनॉमी की बात करें तो पिछले साल जितना कॉन्ट्रैक्शन किया था उसके कंपैरिजन में फिर से ग्रोथ की तरफ राइज हो रही है। और इसके लिए आज अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट के बहुत सारे एफर्ट्स हैं। उन एफर्ट्स में आप देख सकते हो सबसे इंपॉर्टेंट है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, साथ में एफडीआई जो फ्रेंडली पॉलिसी है जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ पर अट्रैक्ट किया जा सके। अब आप देख सकते हो कि अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सेवेंटी फिफ्थ ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस को सेलिब्रेट करने के लिए आज़ादी का अमृत महोत्सव के नाम से सेलिब्रेशन चला रखा है। ठीक है, तो टारगेट ये है कि आने वाले 25 सालों के अंदर जो इंडिया का विज़न है वो कुछ ऐसा हो जिससे कि वर्ल्ड के अंदर इंडिया की जो स्टेटस है वो और ज़्यादा राइज हो सके। फिर स्कीम्स के नाम लिए जाते हैं, देखो यूएई के अंदर एक वर्ल्ड एक्सपो कंडक्ट किया जाता है दुबई में, ठीक है, और उसमें भी इंडियन हेरिटेज को, इंडियन डाइवर्सिटी को है एक्सपोज किया जाता है या फिर वहाँ पर एक्सप्रेस किया जाता है। इसके अलावा न्यू इंडिया है वो अपने आप में असर्ट कर रहा है खुद को वर्ल्ड लेवल पे, और इसके लिए गवर्नमेंट की तरफ से जो इंपॉर्टेंट रिफॉर्म्स लाए गए हैं उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, जैसे कि GST, real estate regulation authority RERA, लेबर लॉज लाए गए हैं, इंडस्ट्री फ्रेंडली एफडीआई पॉलिसी तैयार करना, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स को प्रमोट करना, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग इंक्रीज़ की जा सके इंडिया में। देखो जीडीपी का टारगेट है पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने का, तो ऐसे इंडियन इकोनॉमी को, इंडियन इकोनॉमी की जीडीपी को टारगेट हम कर, कितना कर रखे हैं, पाँच मिलियन, पाँच ट्रिलियन डॉलर, ठीक है। तो हमें इसको जल्दी से जल्दी अचीव करने के लिए क्या करना है, जो चल रहा है उसको कंटिन्यू करना, और गांधी जी का ये ड्रीम समथिंग कुछ बता रहे हैं। देखो पॉइंट ये है, जो स्कीम्स का मैंने नाम लिया है ना, उन स्कीम्स के बारे में एक बार पढ़ लेना, ओके। फिर इधर बताया जा रहा है डिप्लोमेसी नॉट कॉन्क्वेस्ट। इस आर्टिकल में देखो मेनली यशवंत सिन्हा जी, जो कि देखो एनडीए गवर्नमेंट के टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके थे। एनडीए कौन सी, अटल बिहारी वाजपेयी जी की जो सरकार थी वो, और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो इनका ये कहना है कि विदेश यात्राएं कोई मोदी जी ने स्पेसिफिक नहीं की, इसके पहले भी बहुत ज़्यादा विदेश यात्राएं हुई हैं, पर लोग कुछ ज़्यादा ही प्रमोशन दे रहे हैं अभी करंट प्राइम मिनिस्टर को। बोले मनमोहन सिंह जी ने भी कम विजिट नहीं की थी, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने भी कम नहीं की थी, नेहरू जी ने भी कम नहीं की थी, राजीव गांधी जी ने भी कम नहीं की थी, इंदिरा गांधी जी ने भी कम नहीं की थी, और वो भी यूएस की विजिट, ठीक है। तो रिश्ते कोई एक दिन में नहीं बनते हैं, रिश्ते बनाने में एवोल्यूशनरी प्रोसेस है रिश्ते बनाना, ठीक है। 1998 में न्यूक्लियर टेस्ट करने के बाद में इंडिया के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए थे। फिर उसके बाद में यूएसए के उस टाइम के president Democrat Bill Clinton, Hillary Clinton के हस्बैंड, उनका इंडिया में विजिट करना ये था कि इंडिया को न्यूक्लियर स्टेट के तौर पे, न्यूक्लियर पावर के तौर पे एक्सेप्टेंस मिल गई थी, सील लग गई थी। तो बोलो वो चीज़ आप कैसे भुला सकते हो, एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है। बाकी तो चीज़ें देखो पॉलिटिकल है, वैसे तो मैंने बता दिया मेन जो थीम थी वो क्या है, ठीक है। तो देखो इस Discussion में जो भी था वो हमने देखा। Thank you very much.